बीए पार्ट सेकंड की क्लास में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। मैं डॉक्टर शिखा अग्रवाल, सह आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय सुजानगढ़। आज हम लोग पढ़ेंगे 1935 के अधिनियम का भारतीय संविधान पर क्या प्रभाव था। हमने अपनी पिछली क्लास में 1935 के एक्ट के बारे में पढ़ा था और उसमें हमने ये पढ़ा था कि 1919 और 1909 के एक्ट में जो बातें या प्रावधान दिए गए थे, उनमें बहुत सुधार 1935 के एक्ट में किया गया था। और जैसे भारत को संघ बनाया गया था, केंद्र में द्वैत शासन स्थापित किया 1919 के प्रांतों के द्वैत शासन को ख़त्म किया गया। इसमें संघ क्योंकि बनाया गया था, इसलिए शक्तियों का बंटवारा भी किया गया था, एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। हालाँकि अधिकार नहीं दिए गए थे, मौलिक अधिकार जनता को नहीं दिए गए थे, सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली का बहुत ज़्यादा एक तरह से हम ये कहें कि सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली का विस्तार किया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी 1935 का जो अधिनियम था, वो ये माना जाता है कि जब संविधान बनाया गया तो उस पर गहरा प्रभाव हमें दिखाई देता है। जब भी किसी संविधान का निर्माण किया जाता है तो उसमें दो तरीके काम में लिए जाते हैं। एक सिद्धांतवादी तरीके से, यानी पूरे मौलिक तरीके से संविधान का निर्माण करना, और दूसरा है व्यवहारिक तरीके से निर्माण करना। भारतीय संविधान निर्माताओं ने व्यवहारिक तरीके से संविधान का निर्माण किया और जो बातें इसमें ली गई वो भारतीय परिवेश के अनुकूल उनको ढाला गया। और इसके लिए जो स्वतंत्रता से पूर्व अधिनियम बनाए गए थे और जो महत्वपूर्ण अधिनियम स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान बने थे, जिसमें 1909, 1919 और 1935 का एक्ट था, उसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण 1935 का एक्ट था और उसका प्रभाव हमें अपने संविधान पर दिखाई देता है, ऐसा माना जाता है। आज हम उसी पर चर्चा करेंगे। भारतीय संविधान में 1935 के अधिनियम का क्या प्रभाव है। आइवर जेनिंग्स का मानना था कि संविधान सीधे तौर पर 1935 के अधिनियम पर आधारित है। तो वहीं पर रॉबर्ट एल हार्डग्रेव का मानना है कि भारतीय संविधान के तीन सौ पचानवे अनुच्छेदों में से लगभग 250 अनुच्छेद ऐसे हैं जो 1935 के अधिनियम से या तो शब्दशः लिए गए हैं या फिर उनमें थोड़ा बहुत परिवर्तन किया गया है। यानी मोटे तौर पर हार्डग्रेव भी यही मानते हैं कि ये संविधान 1935 के अधिनियम से लिया गया है। डॉक्टर पंजाब राव देशमुख का तो यहाँ तक मानना था कि नया जो संविधान बनाया गया वो 1935 का भारत शासन अधिनियम ही है, केवल इसमें वयस्क मताधिकार को जोड़ा गया था।
अब हम देखेंगे कि 1935 के एक्ट में और भारतीय संविधान जो बनाया गया उसमें कितनी सिद्धांतों में समानताएँ हैं और उसके प्रावधानों में समानता है। मोटे तौर पर देखें तो जो सिद्धांत हैं वो दोनों के अलग-अलग थे, क्योंकि सिद्धांततः ब्रिटिश सरकार का 1935 के अधिनियम को बनाने के पीछे भारतीयों को सुविधाएँ देना, भारतीयों को अधिकार देना, भारतीयों को प्रशासन की गतिविधियों में सक्रिय सहयोग देने के लिए इस कानून को नहीं बनाया गया था। वहीं भारतीय संविधान भारतीय स्वतंत्रता पर आधारित था, नागरिकों के हित में था और संपूर्ण व्यवस्था में शासन व्यवस्था को विकेंद्रित करने के लिए बनाया गया था। तो इनकी जो, इसके जो प्रावधान और समानताएँ हैं, सबसे पहले उस पर हम बातचीत करेंगे। सबसे पहला जो प्रावधान या सिद्धांत है जिसमें समानताएँ हैं वो है भारत के लिए <clears throat> संघ का प्रस्ताव सबसे पहले 1935 के अधिनियम में किया गया था, इसके पूर्व के सुधारों में नहीं था और ये भारतीय संविधान में लिया गया है। भारत को एक संघ बनाया गया है, इंडिया that is Bharat एक संघ के रूप में उसको माना गया है। दूसरी जो समानता मानी गई वो है संघ व्यवस्था अपनाने के कारण 1935 के एक्ट में केंद्र और राज्यों के मध्य शक्ति विभाजन किया गया था और यही शक्ति विभाजन हम अपने संविधान में भी इसको देखते हैं। 1935 के एक्ट में संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची और अवशिष्ट शक्तियों का प्रावधान था, लेकिन उनका स्वरूप आज जैसा नहीं था। तीसरी जो समानता है वो है वर्तमान संविधान में केंद्र के साथ-साथ कुछ राज्यों में भी द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका की व्यवस्था की गई थी, जो 1935 के अधिनियम में भी की गई थी। चौथी जो समानता ऊपरी तौर पर दिखाई देती है वो राज्यपाल के पद को लेकर के है। 1935 के एक्ट में जो गवर्नर का पद था लगभग वैसा ही राज्यपाल का पद है, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं और राज्यपाल भारत सरकार के नियंत्रण में रहते हुए कार्य करता है। ये पद संवैधानिक प्रधान का पद है। अगली समानता पर आते हैं। 1935 के कानून के समान ही जो आज का हमारा भारतीय संविधान है उसमें ये व्यवस्था की गई है कि राज्य अथवा राज्यों में संविधान को विफल घोषित करके केंद्र उनका शासन प्रबंध अपने हाथ में ले सकता है। हमने अनुच्छेद 356 में इसको पढ़ा है वर्तमान संविधान में भारत के, और यही व्यवस्था 1935 के संविधान में भी मौजूद थी। 1935 का अधिनियम बहुत विस्तृत था। जो अगली समानता हमें दिखाई देती है, इसमें हमने पढ़ा था कि चार सौ इक्यावन धाराएँ और 15 परिशिष्ट थे। इसी तरह से जब भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ तो ये भी बहुत विस्तृत वैधानिक प्रलेख बना। इसमें तीन सौ पचानवे धाराएँ और मूल संविधान में आठ परिशिष्ट थे, जो वर्तमान में बारह परिशिष्ट है।
और अगली जो समानता इसमें देखी जाती है वो है वर्तमान संविधान में केंद्रीय सरकार के मुख्य अंगों के साथ साथ प्रांतीय सरकारों की व्यवस्था का भी उल्लेख है। वैसे ही 1935 के एक्ट में भी इसका प्रावधान किया गया था और पूरा विस्तार से इसके बारे में बताया गया था, जैसा कि आज हमारे यहाँ पूरी तरह से विस्तार से राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल, संसद के दोनों सदन, प्रांतीय सरकारों के शासन की व्यवस्था का विस्तृत वर्णन मौजूद है। अगली व्यवस्था जो हमें समानता के रूप में दिखाई देती है वो है सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था। 1935 के एक्ट में एक सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई थी, लेकिन अंतिम अपीलीय न्यायालय के रूप में ब्रिटेन की प्रिवी काउंसिल को ही रखा गया था। लेकिन आज की जो संवैधानिक व्यवस्था है उसमें सर्वोच्च न्यायालय संविधान का रक्षक, मौलिक अधिकारों का रक्षक, संविधान की व्याख्या करने वाला और अंतिम अपीलीय न्यायालय भी है, जिसके <clears throat> किसी मृत्यु संबंधी निर्णय पर सिर्फ़ राष्ट्रपति ही क्षमादान का अधिकार रखते हैं। कुछ और समानताओं की हम बात करें तो भाषागत समानताएँ कुछ लोग इसमें देखते हैं। वो कहते हैं कि कहीं कहीं कुछ प्रावधानों में हमें भाषा भी बिल्कुल समान दिखाई देती है तो उनको भी हम देख लेते हैं। जो सबसे पहली बात जो कही जाती है इसके संदर्भ में, वो है वर्तमान संविधान के अनुच्छेद दो सौ छप्पन की भाषा, जिसमें राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग संघीय संसद और कार्यपालिका के निर्देशानुसार करने की बात कही गई है। ये माना जाता है कि शब्दशः 1935 के कानून की 126वीं धारा के अनुरूप है। दूसरी जो भाषागत समानता मानी जाती है वो है भारतीय संविधान का दो सौ इक्यावनवा अनुच्छेद, जिसमें संघीय कानून और राज्य के कानून में विरोध होने की स्थिति में संघीय कानून को मान्यता देने की बात कही गई है। 1935 के कानून में ये अनुच्छेद या धारा 107 के समान मानी जाती है। तीसरी बात जो भाषागत समानता में देखी गई है वो है वर्तमान संविधान में राष्ट्रपति के द्वारा जो संकट काल की घोषणा से संबंधित अनुच्छेद तीन सौ बावन और तिरपन है, उनकी भाषा बहुत ज़्यादा अनुच्छेद 102 जो 1935 के कानून का था उससे मिलती जुलती है। चौथी जो समानता देखी जाती है वो है राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता की स्थिति में वर्तमान संविधान में जो तीन सौ छप्पन अनुच्छेद के अनुसार व्यवस्था की गई है वो 1935 के अधिनियम में धारा बानवे नाइन्टी टू के समान है। इस तरह से स्वतंत्रता से पूर्व 1935 का जो भारत शासन अधिनियम था वो एक तरह से भारत का विधान था, उसी से देश को चलाया जा रहा था। ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार से जो प्रशासकीय तंत्र बनाया गया और जो व्यवस्थाएँ रखी गई, उससे संबंधित 1935 के जो महत्वपूर्ण प्रावधान थे, उनको भारतीय संविधान में शामिल किया गया। और इस तरह से ये माना जा सकता है कि कुछ बातों को 1935 के अधिनियम से लिया गया है। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि संपूर्ण संविधान मात्र उसका एक विस्तृत स्वरूप है या हमने पूरी तरह से नकल कर ली, ऐसा नहीं है। हमने बहुत सारी चीज़ों में अंतर किया है, बहुत सारे प्रावधान हमारे अपने हैं क्योंकि हमने एक प्रजातांत्रिक संसदीय व्यवस्था को अपनाया है, हमने गणतंत्र को अपनाया है, तो बहुत सारी चीज़ें 1935 के एक्ट से अलग हो गई। अब ये अंतर क्या है, इसको हम देख लेते हैं। सबसे पहला जो अंतर है वो है कि 1935 के अधिनियम का जब निर्माण किया गया था तो उसमें भारतीय जनता को शामिल नहीं किया गया था, लेकिन जब हमारा संविधान बनाया गया तो वो थोपा नहीं गया, बल्कि भारतीय नागरिकों द्वारा निर्मित, लिखित और अंगीकृत विधान है। जैसा हम संविधान सभा में के बारे में जब पढ़ा था तो हम लोग उसको पढ़ चुके हैं। तो 1935 का जो एक्ट था वो विदेशी सरकार द्वारा भारतीयों पर थोपा गया कानून था, भारतीयों की कोई हिस्सेदारी उसमें नहीं थी। दूसरी जो असमानता है या हम कहें कि अंतर है दोनों में, वो है कि 1935 के कानून के द्वारा भारतीय शासन पर अंतिम शक्ति ब्रिटिश संसद को दी गई थी और वो ही किसी भी कानून में अगर संशोधन करना है तो ब्रिटिश संसद ही उस संशोधन को करेगी। लेकिन वर्तमान भारतीय संसद सर्वोच्च है। संविधान में कोई भी संशोधन करना है तो या तो संसद करती है या कोई बहुत महत्वपूर्ण संशोधन है तो आधे राज्यों की विधानसभाओं को भी इसमें शामिल किया जाता है। तो इस तरह से संसद को बहुत महत्व मिला है, भारतीय संसद को शक्तियां सौंपी गई है। अगली जो बात इसमें आती है जो 1935 के एक्ट से बहुत अलग है, वो है नागरिकों को 1935 के एक्ट में कोई मौलिक अधिकार प्रदान नहीं किया गया था, क्योंकि 1935 का जो अधिनियम था वो विदेशी सरकार के द्वारा भारतीयों को दिया गया था और न ही राज्य से संबंधित नीति को निर्धारित करने के लिए नीति निदेशक तत्वों का प्रावधान था। वर्तमान संविधान जो भारत का बना उसमें नागरिकों के लिए मौलिक अधिकारों का प्रावधान मौजूद है और उसके साथ साथ राज्य के लिए नीति निदेशक तत्वों का प्रावधान किया गया है। चौथी बात जो अलग करती है उसको, यानी पिछला जो पॉइंट था वो तो बहुत महत्वपूर्ण था ही और जो हम देखने जा रहे हैं वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। अगली बात जो हम देख रहे हैं वो है वयस्क मताधिकार। हमने देखा था कि 1935 के एक्ट में सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली और मताधिकार को बढ़ा दिया गया था। हालांकि मताधिकार का प्रतिशत जरूर बढ़ा था, महिलाओं को भी मताधिकार दे दिया गया था ब्रिटिश सरकार के तहत, लेकिन सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली और सांप्रदायिक मताधिकार ने देश में एक विषबेल बोई थी, वो अब खत्म हो गया।
अब वयस्क मताधिकार हो गया। भारतीय संविधान ने उस समय तात्कालिक परिस्थितियों में 21 वर्ष को वयस्क मताधिकार माना था, जो हम जानते हैं कि आज 18 वर्ष की आयु को माना जाता है। इसके साथ साथ संयुक्त प्रतिनिधित्व के सिद्धांत को इसमें अपनाया गया। अगली जो बात आती है जो अंतर करती है 1935 के अधिनियम से, वो है 1935 के अधिनियम में संघ की स्थापना का प्रस्ताव शर्त के साथ जुड़ा हुआ था और यदि वो शर्त पूरी नहीं होती है तो संघ स्थापित नहीं हो सकता। लेकिन वर्तमान जो संविधान बनाया गया हमारा, जो दो वर्ष अठारह मास, दो वर्ष ग्यारह मास अठारह दिन में बनकर तैयार हुआ था, उसका निर्माण किसी शर्त के तहत नहीं हुआ। अनिवार्य रूप से सभी देशी रियासतों को इसमें शामिल किया गया और अलग होने का अधिकार भी उनको नहीं दिया गया। और यदि किसी राज्य ने ये कोशिश की, जूनागढ़ ने, हैदराबाद ने, कश्मीर ने, तो कश्मीर अलग हुआ तात्कालिक समय में, लेकिन बाद में एक संधि के तहत भारत के साथ जुड़ा। हैदराबाद को मना लिया गया और जूनागढ़ भी भारत में शामिल हो गया। तो इस तरह से विभिन्न राज्यों को इसमें शामिल किया गया। छठी जो बात इसमें आती है वो है राष्ट्रीय एकता स्थापित करने के लिए, जहाँ हमने देखा कि 1935 के एक्ट में सांप्रदायिक भेदभाव किया गया, वहीं हमारे संविधान में, भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना की गई। हालाँकि तात्कालिक रूप से ऐसा कोई क्लॉज अलग से नहीं दिया गया, लेकिन मौलिक अधिकारों में व्यक्ति को धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया, धार्मिक भेदभाव से राज्य को मना किया गया, जिसमें समानता का अधिकार जो व्यक्ति को दिया गया उसमें इसको स्थापित किया गया। इसके साथ साथ बाद में जाकर के 1976 में धर्मनिरपेक्ष शब्द को भी भारतीय प्रस्तावना में शामिल कर लिया गया, जबकि 1935 के एक्ट में धर्म के आधार पर भेदभाव किया जाता था। इसके अतिरिक्त 1935 के अधिनियम में जो अविशेष शक्तियाँ थीं उनकी अंतिम निर्णायक स्थिति गवर्नर जनरल के पास थी और वही ये निर्णय कर सकता था कि अवशेष शक्तियों का प्रयोग प्रांत के द्वारा किया जाएगा या केंद्र के द्वारा। लेकिन वर्तमान में भारतीय संविधान ने जो अवशेष शक्तियाँ हैं वो स्पष्ट रूप से केंद्रीय सरकार को प्रदान कर दी है। 1935 के अधिनियम में स्थापित संघीय न्यायालय देश का उच्चतम न्यायालय नहीं था, क्योंकि ब्रिटिश सरकार इसको चला रही थी। तो कुछ मामलों में जो निर्णय जो किया जाता था उसकी अपील इंग्लैंड की प्रीवी काउंसिल के में की जा सकती थी। और वर्तमान जो संविधान है उसमें सर्वोच्च न्यायालय भारत का उच्चतम और अंतिम अपीलीय न्यायालय है, जो न केवल संविधान की रक्षा करता है, उसकी व्याख्या करता है, मौलिक अधिकारों की रक्षा भी करता है। तो इस तरह से 1935 का जो ये कानून था, अधिनियम था, और वर्तमान संविधान में बहुत अंतर है। एक तरह से हम ये नहीं कह सकते हैं कि 1935 के अधिनियम की हमने नकल कर ली या हमारे संविधान निर्माताओं ने नकल कर ली, ऐसा नहीं कहा जा सकता।
इसके अतिरिक्त जो नया संविधान बनाया गया उसमें सत्रहवें अनुच्छेद में अस्पृश्यता का अंत करके सामाजिक समानता स्थापित की गई, यानी एक नया क्लॉज, नई बात इसमें डाली गई जो 1935 के अधिनियम में नहीं थी। इसी तरह से और बहुत सारी बातें हैं जिनको इसमें डाला गया। तो 1935 का जो एक्ट था वो नकल मात्र नहीं था, बल्कि हम ये कह सकते हैं कि 1935 के अधिनियम से अनुभव लेते हुए कुछ बातों को इसमें शामिल किया गया और उनको भारतीय परिस्थितियों के अनुसार ढाल कर स्वतंत्रता के बाद काम में लिया गया।